हेलो स्टूडेंट, आज हम करेंगे आपकी क्लास ट्वेल्व का chapter one relation and function की exercise 1.1। देखो इसका बेसिक हम कर चुके हैं, अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। इसके अंदर देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा है आपसे कि डिटरमाइन करना है कि each of the following relation are कि या तो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है या ट्रांजिटिव है। ये हमें बताना है कि जो हमें रिलेशन ये दे रखे हैं ये हमारे कैसे रिलेशन है। तो हमारा जैसे फर्स्ट पार्ट दे रखा है, फर्स्ट क्वेश्चन के पांच पार्ट है, तो इसका फर्स्ट पार्ट है हमारा कि relation R in a set A is equal to one से लेकर के कहाँ तक दे रखा है, फोर्टीन तक दे रखा है। और रिलेशन आर को कैसे डिफाइन किया है, X Y such that three x minus y is equal to zero, ये हमारे आर को डिफाइन कर रखा है। तो हमें जो ये एक्स है वो भी ए में से लेना है और जो ये वाई है वो भी कहाँ से लेना है, हमें ए में से लेना है, ठीक है। तो ये यहाँ तक, और ए हमें कहाँ तक दे रखा है, देखो ये हमें दे रखा है वन से लेकर के फोर्टीन तक दे रखा है। तो हमने सबसे पहले देखो ये जो हमें रिलेशन है इससे हम एलिमेंट बनाना शुरू करेंगे हमारे रिलेशन के, कैसे बनाएंगे। तो जैसे थ्री एक्स माइनस वाई है, तो इसको मैं इसको इधर ले आती हूँ राइट में, तो वाई इज इक्वल टू कितना हो गया मेरा, थ्री एक्स हो गया। अब हम रिलेशन बनाते हैं, देखो अगर मैं x को यहाँ पर वन रखती हूँ तो y कितना आ गया, थ्री आ गया। अगर मैं x को यहाँ पर टू रखती हूँ तो y कितना आ गया, सिक्स आ गया। X को अगर मैं थ्री रखती हूँ तो y कितना आ गया मेरा, नाइन आ गया। और x को अगर फोर रखती हूँ तो y कितना आ गया मेरा, ट्वेल्व आ गया। तो ये हमारा रिलेशन बन गया। अब मैं अगर x को फाइव रखती हूँ तो y कितना आ जाएगा, फिफ्टीन, और फिफ्टीन हमारे इस सेट के अंदर नहीं आता क्योंकि ये हमें कहाँ से कहाँ तक दे रखा है, वन से लेकर फोर्टीन तक। ये हमें फिफ्टीन तो इसमें आते ही नहीं है, तो इसीलिए मैं x को फाइव नहीं ले सकती, तो इसलिए हम x को जो है फाइव नहीं ले सकते। अब देखो इसके अंदर हम चेक करते हैं कि क्या ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में से कौन सा रिलेशन है। तो सबसे पहले हम देखते हैं रिफ्लेक्सिव। तो रिफ्लेक्सिव में क्या कहा था हमारा, एक ऐसा रिलेशन होना चाहिए जिसके अंदर ए ए हम लें belongs to R such that A A जो हमारा है ए में से ही आना चाहिए हमारा। तो ये सारे एवरी एलिमेंट जो रिलेटेड होना चाहिए इटसेल्फ से। तो कैसे हमारा देखो वन वन होना चाहिए, तो यहाँ पर वन वन इस रिलेशन में है ही नहीं, ठीक है। अगर मैं इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट करूंगी तब तो हमारा सारा आएगा कार्टेशियन प्रोडक्ट का ही, तो ये हमारा सबसेट है। तो देखो अगर वन का वन के साथ देखें तो इसके अंदर नहीं है, टू का टू के साथ देखें तो अभी इसके अंदर नहीं है, थ्री का थ्री के साथ, यानी कि इसके अंदर ये कोई भी ऐसा रिलेशन इसके अंदर नहीं है जो जो रिफ्लेक्सिव की कंडीशन को सेटिस्फाई करे।
ठीक है, तो कोई भी ऐसा रिलेशन नहीं है इसके अंदर, कोई भी ऐसा हमारा ऑर्डर्ड पेयर नहीं है जो कि हमारी कौन सी कंडीशन को सेटिस्फाई करे, रिफ्लेक्सिव की कंडीशन की वन वन हो या टू टू हो या थ्री थ्री या फोर फोर, कुछ भी नहीं है। तो इसीलिए ये हमारा रिफ्लेक्सिव नहीं है, not reflexive. अब अगर हम सिमेट्रिक की बात करें तो हमने क्या पढ़ा था, अगर if A B belongs to R हो then B C भी बिलोंग करना चाहिए आर में से। क्या कंडीशन है हमारी, if A B belongs to R then B C belongs to R, ये कंडीशन होती है हमारी। अब देखो अगर इसके अंदर हमारे रिलेशन में वन तो थ्री के साथ है, क्या थ्री भी वन के साथ है, तो यहाँ पर हम चेक करेंगे तो थ्री का वन के साथ है ही नहीं। ऐसे टू का सिक्स के साथ है तो क्या सिक्स का टू के साथ है या नहीं है, यानी कि ए बी तो बिलोंग कर रहा है आर में, लेकिन बी सी बी ए जो है हमारा बिलोंग नहीं कर रहा है आर में से, तो इसीलिए यह है सिमेट्रिक भी हमारा नहीं है, not symmetric करेंगे। अब आते हैं हम ट्रांजिटिव पे। ट्रांजिटिव में क्या होता है हमारा कि अगर वन का थ्री के साथ है, देखो वन का थ्री के साथ है और थ्री का नाइन के साथ है, लेकिन फिर हमारा वन का किसके साथ होना चाहिए, नाइन के साथ। मैंने कहा था कि अगर ए का बी के साथ है, बी का सी के साथ है, देखो यहाँ पर है ना ये कंडीशन, ए का तो थ्री के साथ, यानी ए का बी के साथ हो गया, फिर बी का सी के साथ हो गया, तो ए का सी के साथ यानी वन का नाइन के साथ अगर है तब तो ये ट्रांजिटिव होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो इसके अंदर वन का नाइन के साथ नहीं है, तो इसीलिए ये ट्रांजिटिव नहीं है। तो ये है फंक्शन जो पहला वाला रिलेशन है हमारा, not symmet-, not reflexive, not symmetric और not transitive, यानी कि इन तीनों में से कोई भी नहीं है हमारा। अब हमारा सेकंड पार्ट देखेंगे इसका, इसके अंदर क्या देखा है, R is equal to X Y, एक रिलेशन है R is equal to X Y, और ये जो रिलेशन है हमारा किस पे दे रखा है, देखो नेचुरल नंबर पे दे रखा है। Relation R in a set of natural number पे दे रखा है, और हमें पता है नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, हमारे वन से स्टार्ट होते हैं, one two three four up to so on. तो क्या रिलेशन दे रखा है हमें, देखो R is equal to X Y, Y is equal to क्या है, एक्स प्लस में फाइव और एक्स जो है लेस देन फोर है, यानी कि फोर से छोटे ही रखने हैं हमें एक्स की वैल्यू। तो हमने सबसे पहले एक्स को वन रखा तो वाई कितना आ गया, सिक्स आ गया हमारा। एक्स को अगर मैंने टू रखा तो वाई कितना आ गया, सेवन आ गया, और एक्स को अगर मैंने थ्री रख दिया तो वाई कितना आ गया, एट आ गया। अब मैं एक्स को फोर नहीं रख सकती क्योंकि ये जो है एक्स जो है लेस देन फोर है। तो ये अब इसमें चेक करेंगे तो क्या इसके अंदर देखो वन का वन के साथ नहीं है, टू का टू के साथ भी नहीं है, थ्री का थ्री के साथ भी नहीं है, तो कोई सा भी इसके अंदर इटसेल्फ के साथ रिलेशन, इटसेल्फ के साथ नहीं बन रहा हमारा रिलेशन, तो इसीलिए ये क्या हो जाएगा हमारा not reflexive हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो अब इसके अंदर वन का सिक्स के साथ तो है, सिमेट्रिक में वन का सिक्स के साथ है, लेकिन सिक्स का वन के साथ नहीं है।
ऐसी टू का सेवन के साथ है, लेकिन सेवन का तो टू के साथ है ही नहीं हमारा, तो ये क्या हो जाएगा, it is not symmetric, ये हमारा सिमेट्रिक भी नहीं होगा। उसके बाद ट्रांजिटिव में क्या कंडीशन बताई थी, ए का बी के साथ, यानी वन का सिक्स के साथ, फिर सिक्स का किसी और के साथ है क्या, नहीं है, यानी ए बी कंडीशन तो है, बी सी तो यहाँ है ही नहीं। इसी तरीके से टू सेवन है, सेवन का किसी के साथ भी नहीं है, फिर आगे थ्री एट है और एट का किसी के साथ नहीं, यानी कि ए बी दे रखे है, बी सी किसी के साथ है ही नहीं। तो मैंने क्या बताया था, इस टाइप की कंडीशन में अगर ए बी है और बी सी नहीं है तो फिर हम ए सी भी चेक नहीं करते, तो ये हमारा कैसा फंक्शन हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। अगर यहाँ पर हमारा वन का सिक्स के साथ और सिक्स का किसी सेवन के साथ या किसी और के साथ होता, फिर वन का सेवन के साथ होना बहुत ज़रूरी था ट्रांजिटिव होने के लिए। लेकिन यहाँ पर वन का सिक्स के साथ तो है, लेकिन सिक्स का आगे किसी के साथ नहीं है, तो इसीलिए इस टाइप के कंडीशन को हम क्या बोलते हैं कि ये कैसा हो जाएगा हमारा ट्रांजिटिव। तो गिवन जो रिलेशन है हमारा रिफ्लेक्सिव नहीं है, सिमेट्रिक नहीं है, लेकिन ये ट्रांजिटिव होगा। अब हमारा थर्ड पार्ट देखेंगे। देखो इसके अंदर क्या दे रखा है, रिलेशन are एक सेट दे रखा है हमें, relation R in a set A कितना दे रखा है हमें, वन टू सिक्स दे रखा है, और रिलेशन क्या है हमारा X Y such that y is divisible by x, जो y है वो x से क्या होना चाहिए, डिविजिबल होना चाहिए। तो हम रिलेशन बनाना शुरू करते हैं। देखो जो हर नंबर होता है वो खुद से तो डिविजिबल होता ही होता है, ठीक है, हर जो नंबर होता है every number is divisible by itself. तो यानी कि जैसे मैं वन का वन के साथ लिख सकती हूँ क्योंकि वन तो वन को डिवाइड करेगा ही, इसी तरीके से वन का फिर मैं टू के साथ भी लिख सकती हूँ क्योंकि टू को भी डिवाइड करेगा वन, फिर वन का थ्री के साथ, वन का फोर के साथ, वन का वन तो हर एक को डिवाइड करेगा। तो पहले मैंने वन के सिक्स के साथ तक लिख लिए, उसके बाद देखो टू का, अब टू का टू के साथ लिखूंगी क्योंकि टू तो है क्या हमारा, टू खुद को तो डिवाइड करेगा ही करेगा, तो टू का टू के साथ हो गया, फिर टू का किसके साथ होएगा, फोर के साथ, फिर टू का किसके साथ होगा, सिक्स के साथ, तभी तो ये y जो है डिविजिबल बाय x होगा। उसके बाद थ्री पे आ जाओ, थ्री का थ्री के साथ इटसेल्फ तो होगा ही होगा, उसके बाद थ्री का किसके साथ होगा हमारा, सिक्स के साथ। अब उसके बाद फाइव का फाइव के साथ रहे, फाइव किसी और को तो डिविजिबल करेगा ही नहीं, तो बस फाइव का फाइव के साथ और सिक्स का सिक्स के साथ, तो ये क्या बन गया मेरा एक रिलेशन बन गया। अब देखो क्या ये रिफ्लेक्सिव है, तो ये होगा क्या रिफ्लेक्सिव, देखो इसके अंदर वन वन भी है, टू टू भी है, थ्री थ्री भी है, फोर फोर भी है, फाइव फाइव भी और सिक्स। तो ये जो सारे जितने भी ए के नंबर्स हैं हमारे जितने भी एलिमेंट्स हैं तो सबका इटसेल्फ से इमेज बन ही रही है, तो हर एक ही खुद के साथ इमेज बन रही है, यानी वन का वन के साथ, टू का टू के साथ, थ्री का थ्री के साथ, फोर का फोर के साथ, फाइव का फाइव के साथ, सिक्स का सिक्स के साथ। तो ये क्या हो जाएगा हमारा इन जनरल में ए ए जो है कहाँ से बिलोंग कर रहा है, आर में से कर रहा है, तो फंक्शन कैसा हो गया मेरा, रिफ्लेक्सिव हो गया। अब सिमेट्रिक के लिए अब ये सिमेट्रिक में देखते हैं यहाँ पर इसी रिलेशन में अगर टू का फोर के साथ है तो क्या फोर का टू के साथ है हमारा? नहीं है इसके अंदर। तो यानी कि जैसे ये टू है, टू तो डिवाइड करेगा फोर को, लेकिन जो फोर है वो टू को डिवाइड नहीं करेगा। तो ये फ़ंक्शन is not symmetric, ये फ़ंक्शन हमारा सिमेट्रिक नहीं होगा। अब आता है हमारा ट्रांजिटिव में। ट्रांजिटिव में देखेंगे, देखो वन का थ्री के साथ, ठीक है, अब थ्री का क्या है, सिक्स के साथ है। ए बी कंडीशन सेटिस्फाई होगी, बी सी कंडीशन, तो क्या ए सी भी सेटिस्फाई है, यानी वन का सिक्स के साथ है, ये रहा है हमारा, ठीक है। और भी कोई देख लो, चाहे वन का फाइव के साथ, फाइव का और किसी के साथ फाइव का फाइव के साथ, तो वन का फाइव के साथ, तो यही बन गया हमारा। और देख लो कोई सा टू का सिक्स के साथ, सिक्स का सिक्स या टू का सिक्स या, तो ये हमारी सारी कंडीशन कोई सा भी एक सेट उठा के कहीं से भी कोई एक लेके देख लो, ए बी बी सी और सी ए हमें ए सी, ए बी बी सी और ए सी हमें सारा कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो रही है। तो वन का थ्री बी के साथ भी है, थ्री का सिक्स के साथ भी है, फिर वन का सिक्स के साथ भी है। तो ये फ़ंक्शन कैसा हो गया हमारा, ट्रांजिटिव फ़ंक्शन। तो ये हमारा जो गिवन फ़ंक्शन है ये रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव है बट not symmetric. अब हमारा फोर्थ पार्ट देखते हैं, इसके अंदर क्या दे रखा है, देखो relation R in a set of integers. अब हमें इंटीजर्स पे दे रखा है the set of all integers में, तो रिलेशन क्या दे रखा है देखो, R is equal to X Y, X Y is an integer और एक्स माइनस वाई क्या है हमारा इंटीजर है। तो देखो सबसे पहले रिफ्लेक्सिव वाली कंडीशन करते हैं हमारा। तो इसके अंदर अगर मैं एक्स वाई एक्स एक्स लेके चलती हूँ तो एक्स एक्स लेके चले हम, तो एक्स माइनस एक्स क्या हो गया इज इक्वल टू ज़ीरो, और ज़ीरो क्या है एक हमारा इंटीजर। अब हम x की जगह कोई भी एलिमेंट ले सकते हैं, वन भी ले सकते हैं, टू भी ले सकते हैं, थ्री भी ले सकते हैं, क्योंकि वन माइनस वन करेंगे तब भी जीरो आएगा, टू माइनस टू करेंगे ज़ीरो आएगा, थ्री माइनस थ्री, तो इन जनरल ए ए क्या करेगा, बिलोंग करेगा आर में से। तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है हमारी, तो ये गिवन फ़ंक्शन हमारा क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है सिमेट्रिक। सिमेट्रिक में क्या होता है देखो, एक्स वाई अगर आर से बिलोंग कर रहा है तो वाई एक्स भी आर से बिलोंग करना चाहिए, तब हमारा क्या होता है सिमेट्रिक। यानी कि अगर एक्स माइनस वाई एक इंटीजर है तो y minus x भी एक इंटीजर होगा ही होगा। कि जैसे अगर आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, टू फोर हमारा ले लिया मैंने एग्जाम्पल, तो टू माइनस फोर क्या आता है मेरा, माइनस का टू, ये एक इंटीजर है, तो मैं फोर टू लेके चलती हूँ तो फोर माइनस टू ये क्या आता है टू, तो ये भी तो ये क्या है हमारा एक इंटीजर है। तो ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई होती है, यानी एक्स वाई अगर इंटीजर है तो वाई माइनस एक्स भी क्या होगा हमारा इंटीजर होगा। तो रिलेशन कैसा हो गया हमारा, सिमेट्रिक हो गया।
आते हैं अब हम ट्रांजिटिव पे। ट्रांजिटिव में क्या होता है, अगर एक्स वाई बिलोंग करता है आर में से, वाई जेड भी करता है आर में से, then x Z भी किसमें आना चाहिए हमारा आर में से। तो फंक्शन कैसा, रिलेशन कैसा होगा हमारा, ट्रांजिटिव होगा। तो इसमें ले लो आप चाहे कोई भी एलिमेंट ले लो कि टू थ्री ले लिया हमने, थ्री फोर ले लिया, तो टू माइनस थ्री करेंगे तो क्या आ गया हमारा माइनस का वन, ये एक इंटीजर। थ्री माइनस फोर करेंगे तो अभी हमारा माइनस का वन, ये भी एक इंटीजर। अब टू माइनस फोर करेंगे तो अभी क्या आ जाएगा हमारा माइनस का टू, तो ये भी क्या एक हमारा इंटीजर है। तो ये क्या हो गया, जनरलाइज तरीके से हो जाएगा हमारा, जनरलाइज फॉर्म में कि अगर एक्स why are में से बिलोंग करता है, वाई जेड आर में से करता है, तो हमारा एक्स जेड भी किससे करेगा, रिलेशन से ही बिलोंग करेगा। तो ये जो है हमारा कैसा रिलेशन हो गया, अभी बताया था मैंने, जब ये तीनों ही रिलेशन सेटिस्फाई हो जाते हैं, यानी कि रिफ्लेक्सिव भी हो गया, सिमेट्रिक भी हो गया, ट्रांजिटिव भी हो गया, तो ये हमारा कैसा रिलेशन हो गया, इक्विवेलेंस रिलेशन। अब हमारा फिफ्थ पार्ट है फर्स्ट क्वेश्चन का, देखो relation R in the set A of human beings in a town of a particular time given by. देखो क्या दे रखा है हमें, एक पहला पार्ट इसी का ही, फिफ्थ के भी हमारे को ये पार्ट दे रखे हैं पांच पार्ट, तो फिफ्थ का ही ए पार्ट में देखो क्या लिखा है, R is equal to X Y such that X and Y work at the same place. तो ऑब्वियस है ये आप अपने आप प्रूफ करके देख सकते हैं कि खुद एक्स जो है, एक्स अगर मैं यहाँ पर एक्स वाई की जगह एक्स एक्स लेती हूँ रिफ्लेक्सिव प्रूफ करने के लिए, तो एक्स एक्स अगर खुद जो है अपने आप खुद के साथ तो काम करेगा ही करेगा, यानी एक्स एक्स जो है वो सेम प्लेस पर ही काम करेंगे, अपने आप जो है एक्स इटसेल्फ एक्स के साथ तो काम करेगा ही करेगा, यानी कि एक्स एक्स कहाँ पर करेंगे, सेम प्लेस पे वर्क करेंगे। तो क्या हो जाएगा, ये हमारा रिफ्लेक्सिव रिलेशन हो जाएगा। ठीक है, अगर x जो है y के साथ वर्क करता है, ऑब्वियस बात है y भी किसके साथ वर्क करेगा, सेम प्लेस पर x के साथ। ठीक है, अगर x y के साथ वर्क करता है तो y भी x के साथ सेम प्लेस पर वर्क करेगा ही करेगा। तो ये कैसा हो जाएगा हमारा फिर सिमेट्रिक रिलेशन। उसके बाद अगर x y के साथ वर्क करता है, y z के साथ सेम प्लेस पर वर्क करता है, तो ऑब्वियस है x भी z के साथ कहाँ करेगा, सेम प्लेस पर वर्क करेगा ही करेगा। तो ये हमारा तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करता है, लिख लेना। उसके बाद जैसे इसका बी पार्ट है, X and Y live in the same locality. देखो X जो है खुद के साथ तो एक लोकेलिटी में रहेगा ही रहेगा, यानी X कुछ भी ले लो आप तो X जो है X के साथ सेम लोकेलिटी में रहेगा ही रहेगा, तो ये कैसा रिलेशन हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव रिलेशन। और अगर X और Y same locality में रहते हैं तो Y और X भी कहाँ रहेंगे, हमारे सेम लोकेलिटी में रहेंगे ही रहेंगे। तो ये हमारा कौन सा रिलेशन हो जाएगा, हमारा सिमेट्रिक रिलेशन। अब अगर x y के साथ सेम लोकेलिटी में रहता है, y x के साथ रहता है, तो x और z भी कहाँ रहेंगे, सेम लोकेलिटी में रहेंगे। तो ये हमारा कौन सा रिलेशन हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, ट्रांजिटिव रिलेशन। तो ये तीनों रिलेशन फुलफिल हो गए हमारे। अब नेक्स्ट है हमारा, देखो x y, x is exactly seven centimetre taller than y। इसके अंदर क्या है, x जो है y से सेवन सेंटीमीटर टॉलर है। तो देखो x जो है खुद से तो सेवन सेंटीमीटर टॉलर नहीं हो सकता। अगर मैं रिफ्लेक्सिव की बात करूं, x x की बात करूंगी, तो जो x है वो एग्जैक्टली सेवन सेंटीमीटर टॉलर नहीं हो सकता x से, यानी खुद से। हम जो है खुद से तो सेवन सेंटीमीटर टॉलर नहीं हो सकते, तो ये रिफ्लेक्सिव को नॉट ट्रू हो गया। रिफ्लेक्सिव क्या हो गया, ट्रू नहीं होगी। उसके बाद अगर x जो है y के साथ, अगर x जो है टॉलर है y से सेवन सेंटीमीटर, तो y x से सेवन सेंटीमीटर टॉलर कैसे हो सकता है? क्योंकि देखो अगर x जो है सेवन सेंटीमीटर टॉलर हो गया, x जो है सेवन सेंटीमीटर टॉलर हो गया, तो y x से सेवन सेंटीमीटर टॉलर नहीं हो सकता। तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ना रिफ्लेक्सिव है और ना ही हमारा सिमेट्रिक है। और अगर हम ट्रांजिटिव की बात करें, देखो अगर x y से सेवन सेंटीमीटर टॉलर है और y जो है z से सेवन सेंटीमीटर टॉलर है, तो जो ये x और z से, तो x जो है z से कितने हो गया हमारा, फोर्टीन सेंटीमीटर टॉलर हो गया हमारा। तो ये क्या हो गया हमारा, ये भी हमारा ट्रांजिटिव नहीं है। अब ये खुद नेक्स्ट देखेंगे, x y, x is a wife of y। अब ऑब्वियस है खुद तो खुद की वाइफ नहीं हो सकते, यानी x जो है अपने आप की तो वाइफ हो नहीं सकती, तो इसका मतलब क्या हो गया हमारा, रिफ्लेक्सिव तो नॉट हो गया। अब x अगर y की वाइफ है तो ऑब्वियस है y तो x की वाइफ नहीं हो सकता, तो x अगर x ही वाइफ हो गई y की तो y तो हस्बैंड हो गया, तो हस्बैंड इसकी वाइफ कैसे हो सकती है, तो ये इसका भी हमारा क्या हो गया, सिमेट्रिक भी नहीं होगा हमारा। इसी तरीके से अगर x y की वाइफ है तो y z की वाइफ हो सकती है क्या, तो y तो x की वाइफ नहीं हो सकती ना, तो x y की वाइफ है तो y जो है x की वाइफ नहीं हो सकती। अब नेक्स्ट आता है हमारा, अगर x जो है y की वाइफ है तो y z की तो नहीं हो सकती हमारी, ठीक है। अगर x जो है y की वाइफ है तो y जो है z की नहीं हो सकती, यानी ए बी कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है लेकिन बी सी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही। मैं ट्रांजिटिव की बात कर रही हूँ, ये ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, सिमेट्रिक नहीं है। अब मैं ट्रांजिटिव की बात कर रही हूँ, अगर x जो है y की वाइफ है तो y जो है z की वाइफ नहीं हो सकता, यानी कि ए बी रिलेशन तो सेटिस्फाई हो गया, लेकिन बी सी रिलेशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा। अगर बी सी नहीं हो रहा तो हम ए सी की भी बात नहीं करेंगे। तो क्या हो गया, ये रिलेशन हमारा ट्रांजिटिव हो गया, क्योंकि X Y A B condition है, बी सी नहीं है। जब बी सी नहीं है तो ए सी की बात नहीं करेंगे। तो ऐसी कंडीशन मैंने क्या बताया था, ये कौन सी कंडीशन होगी, ट्रांजिटिव कंडीशन। तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, सिमेट्रिक नहीं है, ट्रांजिटिव, यस ट्रांजिटिव है। नेक्स्ट देखो, अगर x जो है y का फादर है, x is a father of y, तो हो सकता है, लेकिन फर्स्ट देखते हैं, सबसे पहले तो रिफ्लेक्सिव देखेंगे, जो खुद जो खुद का फादर तो नहीं हो सकता, x जो है खुद का फादर तो नहीं हो सकता, तो फर्स्ट कंडीशन रिफ्लेक्सिव तो ये नहीं होगा। अब नेक्स्ट है, अगर x जो है y का फादर है तो y जो है x का फादर नहीं हो सकता, फिर तो सन ही हो गया उसका। X अगर y का फादर है तो y तो सन हो गया, तो y जो है x का फादर नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या हो गया हमारा कि ये हमारी सिमेट्रिक कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं होगी। नेक्स्ट आता है हमारा ट्रांजिटिव में, अगर x जो है y की, y का फादर है तो हो सकता है y जो है z का फादर हो, ठीक है, ये हमारा हो सकता है ना, क्योंकि ये ग्रैंड फादर हो सकते हैं, ये फादर फिर उनका सन हो गया, तो ये हो सकता है कि x जो है y का फादर है, फिर y जो है z का फादर है, लेकिन फिर x जो है z का फादर तो नहीं हो सकता। देखो x y का हो गया, ठीक है, ये हमारे ये फादर हो गया, ये सन हो गया, उसके बाद y जो है z का हो गया, यानी कि ये फादर हो गया, ये सन हो गया, तो ये वाले जो हैं ये इनका हो गया, ये वाला बेटा ये इनका हो गया, तो जो ये एक्स जेड है ये कौन सा रिलेशन होगा, ग्रैंडफादर का। किसका रिलेशन होगा, ग्रैंडफादर का होगा, क्योंकि ये इसका बेटा और इसका बेटा ये, तो ये इसका फादर नहीं हो सकता। लेकिन देखो इसमें कंडीशन देखो, एक्स वाई आ गया, वाई जेड आ गया, लेकिन एक्स जेड नहीं होगा, ठीक है, ये कंडीशन भी ट्रू हो रही है, ये कंडीशन भी ट्रू हो रही है, लेकिन एक्स जेड जो है कंडीशन ट्रू नहीं हो रही, तो इस वजह से ये जो है हमारा ट्रांजिटिव नहीं होगा। तो ये तो ना तो रिफ्लेक्सिव है, ना सिमेट्रिक है और ना ही हमारा ट्रांजिटिव है। नेक्स्ट हमारा सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। देखो इसके अंदर क्या है हमारा, show that the relation R in a set of real numbers defined as. देखो क्या दे रखा है, R is equal to A B, तो ए जो है less than B square is neither reflexive nor symmetric nor transitive. अब यहाँ ये जो इसमें हमारा जो कंडीशन, अगर आप वन वन लेते हो, देखो रियल नंबर पे तो कुछ भी नंबर हो सकते हैं, अपॉन में भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, स्क्वायर रूट में भी हो सकते हैं, कई तरह से नंबर हो सकते हैं। तो अगर हमारा किसी एक में भी ना आ जाएगी कि दो कंडीशन तो सेटिस्फाई, यानी कि अगर आप कहो कि मैम वन वन लेके चलते हैं तो वन तो छोटा हो जाएगा, वन का स्क्वायर इक्वल टू भी हो जाएगा, तो वन के लिए तो ये जो है हमारा ट्रू आ जाएगा।
टू के लिए लेके चलेंगे तो भी फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि टू जो है छोटा और इक्वल नहीं हो सकता टू का स्क्वायर यानी फोर से। तो ये ये वाली कंडीशन भी इसके अंदर क्या होगी, सेटिस्फाई हो गई। देखो ये वाली कंडीशन भी इसके अंदर क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। थ्री का लेके चलेंगे वो भी सेटिस्फाई होगी। लेकिन अगर मैं इसके अंदर देखो रियल नंबर है तो वन बाई टू भी होगा इसके अंदर। अगर मैं ये कंडीशन ले लूँ one by two one by two वाली, तो वन बाई टू जो है आर रिलेशन में तो आ गए, मैंने ले लिए, लेकिन जो वन बाई टू है वो जो है छोटा नहीं होगा ना इक्वल होगा किससे, वन बाई टू के स्क्वायर यानी वन बाई फोर से। ठीक है, वन बाई टू जो है छोटा नहीं होगा वन बाई टू के स्क्वायर यानी वन बाई फोर से, क्योंकि वन बाई टू का क्या होगा जीरो पॉइंट फाइव और वन बाई फोर क्या आएगा हमारा जीरो पॉइंट टू फाइव। तो यानी कि इस कंडीशन में ये क्या हो गया, रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। ये नहीं है कि एक में हो गया तो ये हो जाएगा, टू में हो गया तो हो जाएगा, थ्री में लिया हो जाएगा, लेकिन अगर किसी भी एक कंडीशन में ये नॉट होता है तो सारी कंडीशन के लिए हमें क्या मानना पड़ेगा, नॉट मानना पड़ेगा। तो अगर इसके लिए ये नॉट आ गया तो हम क्या कहेंगे कि रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं है। ट्रू है तो सबके लिए ट्रू होना चाहिए, रैंडमली कोई भी एलिमेंट ले सबके लिए ट्रू होना ही चाहिए। इसके बाद सिमेट्रिक में देखते हैं, देखो टू तो एग्जाम्पल लेकर ही देखना पड़ेगा इसके अंदर तो, क्योंकि रिलेशन ही इतने सारे हैं तो हर एक में किसी में ट्रू भी हो सकता है किसी में नहीं भी हो सकता, तो हम क्या है जिसमें नहीं है वही एग्जाम्पल लेके देख रहे हैं। तो देखो जैसे टू फाइव एक रिलेशन लिया, टू जो है छोटा हो जाएगा फाइव का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव से, ठीक है, टू जो है छोटा हो जाएगा फाइव का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव से हो जाएगा छोटा, लेकिन जो फाइव है वो छोटा नहीं होगा टू के स्क्वायर यानी कि फोर से, ठीक है, फाइव जो है छोटा नहीं होगा टू का स्क्वायर यानी फोर से, तो ये तो हमारा कंडीशन टू फाइव तो है लेकिन फाइव टू नहीं हो गई, तो इसीलिए ये क्या हो जाएगा हमारा नॉट सिमेट्रिक हो गया। अब हम ट्रांजिटिव का एक एग्जांपल लेते हैं। देखो three two belongs to R, क्योंकि थ्री जो है छोटा हो जाएगा हमारे टू का स्क्वायर यानी फोर से हो गया। अब यहाँ पे बी सी ले लिया यानी कि टू का स्क्वायर यानी टू जो है छोटा हो जाएगा हमारा किससे, थ्री बाई टू का स्क्वायर यानी कि नाइन बाई फोर, कितना आ जाएगा ये हमारा टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा, ठीक है, टू पॉइंट समथिंग आएगा। अब देखो क्या थ्री थ्री बाई टू भी ये कंडीशन सेटिस्फाई करे, यानी ए बी कर दिया बी सी कर दिया, क्या ए सी भी कंडीशन सेटिस्फाई करेगा, यानी कि थ्री जो है छोटा होगा हमारा, यहाँ पे देखो इसमें ये तो थ्री बाई फोर कर दिया टू बाई नाइन, तो थ्री जो है छोटा नहीं होगा नाइन बाई फोर से, क्यों, इसका आंसर क्या आ जाएगा टू पॉइंट टू फाइव करके कुछ आएगा इसका, और ये क्या हमारा थ्री, तो क्या हो गया थ्री जो है छोटा तो थ्री जो है हमारा छोटा नहीं होगा नाइन बाई फोर से। थ्री छोटा हो गया फोर से, टू छोटा हो गया नाइन बाई फोर से, लेकिन जो एसी वाली कंडीशन है three is not less than nine by four यानी टू पॉइंट टू फाइव से थ्री छोटा नहीं होगा। तो इसका मतलब ये जो गिवन फ़ंक्शन है ना तो हमारा रिफ्लेक्सिव है, ना सिमेट्रिक और ना ही ट्रांजिटिव।